चलो आज इस वीडियो में दिल से दिल तक बात करूंगा मैं। एक स्टूडेंट है जिसने लिखा है, हेलो सर, आज मेरा कंपार्टमेंट का मैथ्स पेपर बहुत बुरा हुआ। क्वेश्चन पेपर मिलते ही सब कुछ भूल गई, कुछ भी सही से नहीं करा, बहुत डर लग रहा सर। साथ में लिखा है इसने कि अगर इस बार भी फेल हुई तो किसी को फेस नहीं कर पाऊंगी। आ, जब से घर आई हूँ बस सुसाइडल थॉट्स ही आ रहे हैं। अब थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। ऐसे सिचुएशन में ये अकेली स्टूडेंट नहीं है, इसके जैसे और भी हज़ारों स्टूडेंट हैं जो ऐसा फील कर रहे हैं कि मैथ्स का पेपर बहुत ख़राब गया है, फेल होने के चांसेस हैं। जो लोग कंपार्टमेंट थे वो दोबारा फेल होने का सोच रहे हैं, और जो फ्रेश स्टूडेंट्स हैं दो हज़ार चौबीस में पहली बार बोर्ड्स का एग्ज़ाम दिए वो लोग भी सोच रहे हैं कि फेल हो जाएंगे। क्या कर सकते हैं, सॉल्यूशन क्या है बताइए सर। बहुत सारे सॉल्यूशंस है। पहली बात, दिमाग में ये इतना बैठा लो कि ये जो एग्ज़ाम है, this is not the last exam of your life. इसके अलावा भी आप आगे लाइफ में बहुत कुछ कर रहे हो। हाँ, किसी कॉलेज के एडमिशन में डिपेंड करता है ये मार्क्स, किसी जॉब में थोड़ा सा डिपेंड करता है मार्क्स, बट ये लाइफ को जज नहीं करता आपका कि इस एग्ज़ाम में फेल हो गए तो लाइफ आपका ख़त्म हो गया। आपको मैं इतना बोलूँगा कि फोकस रखो, अगर फेल हो जाते हो तो अगला एग्ज़ाम बहुत अच्छे से करोगे। That should be the main objective. अगर अभी से आप डिसीजन बना लोगे सुसाइड कर लूँगा, अगर कर भी लिए क्या हो जाएगा? एग्जाम में पास हो जाओगे? नहीं। घर वाले खुश होंगे क्या उससे? नहीं। जो इतना उम्मीद लगा के बैठे हैं, क्या आपको अच्छा लगेगा ऐसे गलत स्टेप लेने में? नहीं। तो सबसे पहले ये गंदा जो थॉट है ना, इसको दिमाग से निकाल के फेंको कि ये करने से मुझे कोई फायदा नहीं है। अगर फायदा होता किसी चीज़ में, देखो एग्जाम में पढ़ के दोबारा लिख के पास हो जाने में फ़ायदा है, आप पास हो जाओगे, आपको कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा, आपका आगे करियर बन जाएगा। बट अगर गलत राहों में गए ना, सब कुछ खत्म हो जाएगा। जो चांसेस है, जो पॉसिबिलिटीज हैं अभी आपके पास, वो भी नहीं रहेंगी। तो इसीलिए सभी से रिक्वेस्ट है कि ये गलत थॉट दिमाग से निकालो। That is the first thing. Second thing is, parents को थोड़ा सा कन्विंस करने में डिफिकल्ट हो रहा होगा, बट उनको कन्विंस करो कि ठीक है, एक्सेप्ट कर लो अगर आपका गलती है कि आपने नहीं पढ़ा। जो पढ़ा है अच्छे से वो तो मौज काट रहा है अभी, बहुत खुश है कि हाँ सर मैंने लिखा, बहुत अच्छे से लिखा, मैं पास हो जाऊंगा, कॉन्फिडेंट हूँ और ठीक है। क्वेश्चन पेपर टफ था भले, बट फिर भी वो कॉन्फिडेंट है। बट इतना चीज़ याद रखो कि अगर आप फेल होते हो दोबारा शुरू से प्रिपरेशन करना पड़ेगा। अगर अभी अगर शॉर्ट शॉर्ट हो चुके हो, दिमाग में इतना आ चुका है आपका कि मैं फेल हो जाऊंगा, मैंने पेपर में कुछ नहीं लिखा। तो एक ही तरीका है इसको ठीक करने का, वो है अभी से पढ़ना चालू कर दो। हर एक टॉपिक को बेसिक से पढ़ो, बहुत टाइम है। मार्च आज है, मार्च का पूरा महीना बचा, बीस दिन। मार्च, अप्रैल पूरा महीना, मई पूरा महीना, जून पूरा महीना, जुलाई में एग्जाम होगा। जुलाई के फर्स्ट सेकेंड वीक में मोस्टली एग्जाम होता है। इस बार जल्दी भी हो गया तो फिर भी चार महीने पूरे पूरे बचे हुए हैं आपके पास। चार महीने मतलब हंड्रेड ट्वेंटी प्लस डेज। इन सौ दिनों में आप क्या कुछ नहीं कर सकते बोलो? हर एक टॉपिक को अगर स्टार्टिंग से पढ़ते हो तो पास होने लायक तो हो ही जाओगे। ये आप एटीट्यूड अंदर लाओ कि मैं युद्ध के मैदान में हूँ, भले एक युद्ध में मैं हार गया, बट अभी मेरे लिए जिंदगी खत्म नहीं हुआ है, अभी भी मौका है। अब थोड़ा चांसेस की बात कर लेते हैं। जो दो हज़ार चौबीस के स्टूडेंट हैं, फ्रेश स्टूडेंट, उनके पास और तीन चांसेस हैं। इस साल जुलाई में, अगले साल दो हज़ार पच्चीस मार्च में, फिर अगले साल जुलाई में, तीन चांसेस हैं। जो प्रीवियस ईयर कंपार्टमेंट स्टूडेंट्स थे उनका ये सेकंड चांस था। एक और चांस बचा है जो कि है जुलाई में। जुलाई में अगर फेल हो गए तो फिर आपको पूरा सारा सब्जेक्ट देना पड़ेगा, सभी सब्जेक्ट में। वो कब दोगे आप? दो हज़ार पच्चीस में दोगे। सितंबर में फॉर्म रजिस्ट्रेशन करोगे फेलियर कैटेगरी में, और आप वहां पे फॉर्म भर रहे हो क्योंकि आपका चांसेस खत्म हो गए, थ्री चांसेस खत्म हो जाएंगे जुलाई में। तो कोशिश करो कि अगर आपको लग रहा है फेल हो, हो जाओगे, होने वाले हो, तो फिर पढ़ाई करके जुलाई में क्लियर कर लो। ज़्यादा लेट नहीं है। अभी भी अगर आप कॉलेज एडमिशन करोगे, किसी किसी की काउंसलिंग हो रहे हैं तो वहाँ पे आप पार्ट बन पाओगे, बट नहीं भी बन पा रहे हो कोई उतना बड़ा इशू नहीं है, आप तब भी कर सकते हो। करने का तरीका सिंपल है, आपको पढ़ना है, जुलाई में एग्ज़ाम देना है, पास होके अगस्त में, सितंबर में उसका अ, म, जुलाई लास्ट में अगस्त में ही रिजल्ट आ जाता है। तो आप काउंसलिंग जो प्राइवेट कॉलेजेस का खुद का काउंसलिंग चल रहा होगा उसके फॉर्म भर के आपको एडमिशन ले लेना है। यही है तरीका। तो सभी को मैं बोलूँगा, अगर आपको लग रहा है कि फेल हो जाओगे या चांसेस हैं तो थोड़ा रिजल्ट के लिए वेट करो, बॉर्डर में हो तो रिजल्ट के लिए वेट करो, बट श्योर शॉट हो कि फेल हो जाओगे तो गंदे थॉट को निकाल के सही थॉट अंदर डालो, अभी से पढ़ेंगे पास हो जाएंगे। ठीक है, I hope ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। ऐसे ही मैं इन्फॉर्मेटिव वीडियोस फेल स्टूडेंट्स के लिए बनाता हूँ, क्योंकि मेन ऑब्जेक्टिव है, टॉपर वाले को तो सब सपोर्ट करते हैं, सब पढ़ाते हैं, बट जो फेल हो जाते हैं उनको कोई सपोर्ट नहीं करता, उनके बारे में कोई बात तक नहीं करता, बहुत गलत तरीके से ट्रीटमेंट करते हैं। इवन टीचर्स, माँ बाप भी साथ नहीं देते, भाई बहन भी साथ नहीं देते, टीचर्स भी साथ नहीं देते हैं। तो जिनको अकेला फील हो रहा है उनके लिए आकाश भैया, आकाश सर हैं, जो आपको सही डायरेक्शन दिखाएंगे, अच्छे से मटेरियल भी प्रोवाइड करेंगे, गाइडेंस प्रोवाइड करेंगे, कोई भी न्यूज़ नोटिस आएगा सब प्रोवाइड करेंगे। तो डिस्क्रिप्शन में पिन कमेंट में एक लिंक में मिल जाएगा Telegram Channel का, उसको ज्वाइन कर लेना तो तुरंत सारा नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और शॉर्ट वीडियोस में मैं बना रहा हूँ आप सभी के क्वेरीज को लेके, उसको भी आप फॉलो करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल पे पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को यहाँ तक देख चुके हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक keep learning, keep exploring and keep smiling. Thank you so much.